अध्याए आठ भगवत प्राप्ति भक्ति में लगे रहने वाले आपको कैसे जान पाते हैं भगवान ने कहा अविनाशी और दिव्य जीव ब्रह्म कहलाता है और उसका नित्य सुभाव अध्यात्म या आत्म कहलाता है जीवों के भौतिक शरीर से सम्मंदित गतिविधी कर्म या सकाम कर्म कहलाती है ये देहधारियों में श्रेश्ट निरंतर परिवर्टन शील यह बहुत एक प्रकृति अधिभूत कहलाती है भगवान का विराट रूप जिसमें सूरे तता चंद्र जैसे समस्त देवता सम्मलित हैं अधिदैव कहलाता है तथा पत्तेक देहधारी के हिदय में परमात्ना स्वरूप इस्थित मैं परमेश्वर अधियग्य कहलाता हूँ और जीवन के अंत में जो केवल मेरा इस्वर्ण करते हुए शरीर का त्याग करता है वह तुरंत मेरे सभाव को प्राप्त करता है इसमें रंच मात्र भी संदे नहीं है एकुंति पुत्र शरीर त्यागते समय मनुष्य जिस जिस भाव का इस्वर्ण करता है वह उस उस भाव को निश्चित रूप से प्राप्त होता है अतेव हे अर्जुन तुम्हे सदैव कृष्ण रूप में मेरा चिंतन करना चाहिए और साथ ही युद्ध करने के करतवे को भी पूरा करना चाहिए अपने कर्मों को मुझे समर्पित करके तथा अपने मन एवं गुद्धी को मुझे में स्थिर करके तुम निश्चित रूप से मुझे प्राप्त कर सकोगे हे पार्प जो यक्ति मेरा इस्वरण करने में अपना मन एरंतर लगाए रखकर अविचलित भाव से भगवान के रूप में मेरा ध्यान करता है वह मुझे को अवश्य ही प्राप्त होता है मनुष्य को चाहिए कि परम पुरुष का ध्यान सरवग्य पुरातन नियंता लगुतम से भी लगुतर प्रतेक का पालन करता समस्त भावतिक बुद्धी से परे अचिंते तता नित्य पुरुष के रूप में करे वे सूरे की भाति तेजवान हैं और इस भातिक प्रक्रति से परे जिव्य रूप हैं मृत्य के समय जोव्यक्ति अपने प्राण को भावों के मध्य स्थिर कर लेता है और योग शक्ति के द्वारा अविचरित मंग से पूर्ण भक्ती के साथ परमेश्वर के स्मरण में अपने को लगाता है वे निश्चित रूप से भगवान को प्राप्त होता है जो वेदों के ज्याता हैं जो ओंकार का उचारन करते हैं और जो सन्यास आश्रम के बड़े-बड़े मुनी हैं वे ब्रह्म में प्रवेश करते हैं ऐसे सिद्धी की इच्छा करने वाले ब्रह्म चरे वृत का भ्यास करते हैं अब मैं तुम्हें वहविदी बताऊंगा जिस इस योगा भ्यास में सिथ होकर तथा अक्षरों के परम से योग यानी ओंकार का उचारण करते हुए यदि कोई भगवान का चिंदन करता है और अपने शरीर का प्याग करता है तो वह निश्चत रूप से आध्यात्मिक लोकों को जाता है हे अरजुन जो अनन्य भाव से निरंतर मेरा इस्वरण करता है उसके लिए मैं सुलब हूँ क्योंकि वह मेरी भक्ती में प्रवत रहता है मुझे प्राप्त करके महापुरुष जो भक्ती योगी हैं कभी भी दुखों से पूर्ण इस अनित्य जगत में नहीं लौटते क्योंकि उन्हें परमसिद्धी प्राप्त हो चुकी होती है इस जगत में सर्वोच लोग से लेकर निम्नतर सारे लोग दुखों के घर हैं जहां जन्म तथा मरण का चक्कर लगा रहता है किन्तु है कुंति पुत्र जो मेरे धाम को प्राप्त कर लेता है वैं फिर कभी जन्म नहीं लेता मानवी गणना के अनुसार एक हजार युग मिलकर ब्रह्मा का एक दिन बनता है और इतनी बड़ी ब्रह्मा की रात्री भी होती है ब्रह्मा की दिन की शुबारम में सारे जीव अव्यक्त अवस्था से व्यक्त होते हैं और फिर जब रात्री आती है तो वे पुना अव्यक्त में विलीन हो जाते हैं जब जब ब्रह्मा का दिन आता है तो सारे जीव प्रकट होते हैं और ब्रह्मा की रात्री होते ही असहाइवत विलीन हो जाते हैं इसके अतरिक्त एक अन्य अव्यक्त प्रक्रती है जो शाश्वत है और इस व्यक्त तता अव्यक्त पदार्थ से परे है यह परा और कभी नाश न होने वाली है जब इस संसार का सब कुछ लए हो जाता है तब भी उसका नाश नहीं होता जिसे वेदान्ती अप्रक्रत तता अविनाशी बताते हैं जो परंगंतव्य है जिसे प्राप्त कर लेने पर कोई वापस नहीं आता वही मेरा परंधाम है भगवान जो सबसे महान है अनन्य भक्ति द्वारा ही प्राप्त किये जा सकते हैं यद्यपीवे अपने धाम में विरा कालों को बताऊंगा, जिनमे इस संसार से प्रयान करने के बाद योगी पुने आता है, अथवा नहीं आता जो परब्रम के ग्याता हैं वे अग्मी देव के प्रभाव में, प्रकाश में, दिन के शुवक्षन में, शुक्ल पक्ष में या जब सूरे उत्तरायन में रहता हैं, इस संसार से शरी त्याग करने पर उस परब्रम को प्राप्त करते हैं, जो योगी धुएं, रात्री, कृष्ण पक्षमे या सूरे के दक्षिनायन रहने के छे महीनों में दिवंगत होता है, वह चंद्र लोग को जाता है, किन्तु वहां से पुन्हें चला आता है। वैदिक मतानुसार इस संसार से प्रयान करने के दो मार्ग हैं, एक प्रकाश का तथा दूसरा अंधकार का, जब मनुष्य प्रकाश के मार्ग से जाता है, तो वह वापिस नहीं आता, किन्तु अंधकार के मार्ग से जाने वाला पुन्हें लोट कर आता है। हे अरजुन, यद्दपी भक्त गण इन दोनों मार्गों को जानते हैं, किन्तु वे मोह ग्रस्त नहीं होते, अते तुम भक्ती में सदैविस्ते रहो। जो व्यक्ती भक्ति माक स्विकार करता है, वह वेधाध्यन, तपस्या, दान, दार्षनिक तथा सकाम कर्म करने से प्राप्त होने वाले फलों से वंचित नहीं होता। झाल झाल